फ्रेंड्स, Pammikirasoi में आप सबका स्वागत है। चलिए आज हम बनाते हैं बिहार का litti chokha. ये बहुत ही टेस्टी होता है खाने में और हम इसे आज एकदम अलग तरीके से बनाएंगे। ना इसे हम तेल में फ्राई करेंगे और ना इसे हम आग में पकाएंगे। तो चलिए हम बनाते हैं। देखिए, ये मैंने चोखा के लिए दो बैंगन ले लिया है और इसमें कट लगा के हम चेक कर लेंगे जो इसके अंदर कीड़े तो नहीं है। देखिए, ऐसा हम बैंगन बैंगन को जो है ना ऐसे करके कट लगा लगा के चेक कर लेंगे और उसके बाद फिर हम उसमें लहसुन ऐसे अंदर में डाल देंगे। ये लहसुन जो इसके बैंगन के साथ पकेगा ना, इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। ऐसे करके हम इसमें डाल के लहसुन दोनों बैंगन में देखिए हम बराबर करके डाल देंगे। और ये देखिए, ऐसे करके हमने डाल दिया है। आप चाहे तो इसमें मिर्ची भी इसके साथ डाल सकते हैं, लेकिन मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ तो ज़्यादा तीखा नहीं डालूँगी। और ये हम बैंगन और टमाटर के ऊपर से सरसों का तेल ऐसे लगा देंगे तो छिलका उतारने में बहुत ही आसानी होगा। ये देखिए, ऐसे करके हमने टमाटर और बैंगन में लगा दिया है। अब हम जो है ना गैस के ऊपर एक जाली डाल के फिर हम बैंगन और टमाटर को पका लेते हैं। आप चाहे तो इसमें आलू भी ऐड कर सकते हैं, उबला हुआ आलू इसमें मिला दीजिए, चोखा और भी टेस्टी हो जाएगा। ये देखिए, हम ऐसे ही गैस का फ्लेम जो है ना मीडियम पे रखेंगे और ऐसे अलट पलट करते हुए हम बैंगन को पका लेंगे। ये देखिए, अच्छे से हमारा बैंगन पक गया है। अब हम इसे उतार लेते हैं गैस से। चलिए अब हम हो गया, चलिए अब हम लिट्टी का तैयारी करते हैं। ये देखिए, आटा में ये मैंने स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है और इसमें हम थोड़ा सा जो है मोयन के लिए ऑयल डाल देंगे। अब हम इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए, ऐसे मिला के, और हमें ज़्यादा जो है ना आटे को मसलना नहीं है क्योंकि इसका हमें एकदम सख्त डो लगाना है। और ये दूध से हम ये आटा गूंद लेंगे। देखिए, ऐसे करके थोड़ा थोड़ा दूध डाल के, आप चाहे तो पानी से भी आटा गूंद सकते हैं, लेकिन दूध वाले का टेस्ट जो है ना बहुत अच्छा आता है। ऐसे करके ये देखिए, हमें सख्त डो लगाना है आटे का। ये मेरा आटा गूंद गया है। अब हम इसे जो है ना ढक के दस मिनट ऐसे रख देंगे, तब तक हम लिट्टी का तैयारी ये सत्तू का करते हैं। तो ये मैंने एक गांठ लहसुन लिया था और दो इंच अदरक का टुकड़ा और ये पाँच छः हरी मिर्च। अब हम इसे ऐसे कूट लेंगे। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप और भी इसमें मिर्ची डाल सकते हैं। ये देखिए, मैंने सत्तू पे डाल दिया है ये मिर्ची और अदरक।
और ये मैं डाल दूँगी इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब इसमें डाल दूँगी मैं स्वाद अनुसार नमक। ये देखिए मैंने डाल दिया। अब इसमें डाल दूँगी मैं अजवाइन और थोड़ा सा सरसों का तेल। अगर आपके पास अचार वाला तेल हो, जैसे घर में बनता है ना, तो तेल में डुबो के अचार को रखते हैं, तो वो वाला इसमें डालेंगे तो वो और भी टेस्टी लगेगा। और खट्टा के लिए मैंने इसमें डाला है चाट मसाला। वैसे तो अचार का मसाला या नींबू डाला जाता है, लेकिन मैंने इसमें चाट मसाला डाला है। ये देखिए हम इसे अच्छे से ऐसे मसलते हुए सत्तू को अच्छे से मिला लेंगे। ये हमारा सत्तू तैयार हो गया है। देखिए हम ऐसे आटा का छोटा छोटा सा जो है ना लोई तोड़ लेंगे। ऐसे करके हम सारे आटे का ऐसे लोई तोड़ के और गोल गोल हम इसका कटोरी बना के फिर उसमें हम ये सत्तू भरेंगे। ये देखिए ऐसे करके। और फ्रेंड्स आज मैं जैसे बना रही हूँ ना लिट्टी, ये एकदम ही अलग तरीके से है। एक बार आप बनाइए, आपको बहुत ही टेस्टी लगेगा और बार बार मन करेगा ऐसे ही लिट्टी बना के खाने का। ये देखिए मैं ऐसे करके इसमें अच्छे से सत्तू भर के, ये देखिए ऐसे करके इसका गोल जो है ना एकदम गोल गोल करके हमें ये लिट्टी को तैयार करना है। उसे हम हाथ से दबाएंगे नहीं, बस गोल गोल करेंगे। हम ऐसे सारे लिट्टी को भर लेंगे। अब मैंने ये <clears throat> कढ़ाई में डाल दिया है एक कटोरी नमक, बड़े कटोरी से डाला है, और उसमें ये जाली वाला थाली, उसमें तेल लगा के अब मैं इसको भी ऐसे दस मिनट के लिए गर्म होने दूँगी। देखिए दस मिनट हो गया है। अब हम इसमें ये लिट्टी को डाल देते हैं। एक बार में जितना आएगा ना हमें उतना ही डालना है, ज़्यादा भर के नहीं डालना है। देखिए ऐसे करके हम इसमें जितना आ रहा है हम इसे डाल देंगे। और इसे हम जो है ना पाँच दस दस मिनट पे ऐसे करके हम इसे पलटते जाएंगे, जिससे कि इसका जो है ना आटे का मॉइस्चर जो है ऊपर से वो ख़त्म हो जाए। देखिए ऐसे हम पलटते हुए जो है ना इसमें लिट्टियों को ऐसे दस दस मिनट पे हम पलटते रहेंगे, तब तक हम चोखा बना लेते हैं। ये हमने बैंगन जो पकाया था ना, अब हम उसे छील लेंगे। सारे बैंगन का हम ऐसे ही छिलका उतार लेंगे। देखिए मैंने बैंगन और टमाटर छील लिए हैं। अब हम इसे अच्छे से हाथ से मसल के पूरा मिला देंगे बैंगन और टमाटर को। ये हमने बैंगन और टमाटर को मिला लिया है। देखिए कितना एकदम सॉफ्ट हो जाता है ना बैंगन पकने के बाद। ये हम ऐसे ही करके अच्छे से पूरा बैंगन टमाटर को मिला लेंगे। और फिर बैंगन में जो लहसुन डाला था ना, देखिए वो भी अच्छे से पक गया है। अब हम उसे भी इसमें मिला देते हैं।
ये लहसुन भी मिल गया, अब हम इसमें डाल देते हैं ये बारीक कटा हुआ प्याज और हरा धनिया, दो हरी मिर्च जिसे हमने बारीक काट लिया था। अब हम इसे डाल देंगे। फिर डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और फिर हम इसमें डाल देंगे सरसों का तेल। सरसों तेल कोई भी चोखा बनाइए आप, सरसों तेल डालिए, बहुत ही टेस्टी बनता है। ये देखिए हमारा चोखा ऐसे करके हम मिला देंगे पूरा। हमारा चोखा बनके तैयार हो गया है। चलिए अब हम फिर लिट्टी को देखते हैं। ये देखिए अब हम लिट्टी को फिर एक बार देखेंगे। देखिए अच्छे से ये पूरा ड्राई हो गया है ना। अब हम इसको निकाल लेंगे और ये जो नमक है ना, ये नमक देखिए ये तो पूरा गर्म है। अब इस लिट्टी को हम इस नमक में डाल के पकाएंगे। ये बहुत ही अच्छा बनेगा, बहुत ही टेस्टी। आप एक बार इसे बना के खा के देखिए, बहुत ही टेस्टी लगेगा खाने में। देखिए ऐसे ही करके हम लिट्टियों को ऐसे बीच बीच में चलाते रहेंगे, नहीं तो जिस साइड से नीचे की तरफ रहेगा ना तो वो ज़्यादा जल जाएगा, क्योंकि नमक बहुत गर्म हो रखा है अभी। ये ऐसे करके हम, और अगर हम थोड़ा सा ऐसे डालते ना तो नमक उसमें आटे में चिपक जाता है, इसीलिए हमने पहले उसका जो है ना ऊपर का जो भी था आटे का मॉइस्चर उसे हमने ऐसे करके सुखा दिया था। ये देखिए कितने अच्छे से पक रहा है ना। खाने में भी बहुत ही, आपको पता ही नहीं चलेगा जो ये आग में पकाया हुआ लिट्टी है या नमक में पकाया हुआ है। ऐसे करके ये देखिए हमारा लिट्टी बन के तैयार हो गया है। अब हम इसे निकाल लेते हैं। ऐसे थोड़ा सा हिला देंगे ना तो सारा नमक जो उसमें है थोड़ा बहुत लगा हुआ सब निकल जाता है। और क्रैक्स भी कितना अच्छा आया है ना, इसका मतलब हमारा लिट्टी अच्छे से अंदर से पूरा पक गया है। ये देखिए अब हम इसे घी में ऐसे ही डुबा देंगे और फिर हम लिट्टियों को सर्व करेंगे। फ्रेंड्स, मेरी वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर नहीं अच्छी लगती है तो वो भी आप बताएं, फिर मैं कोशिश करूँगी आपके लिए जो है ना अच्छे से और वीडियो बनाने का। ये देखिए लिट्टी कितने अच्छे से पूरा अंदर तक पका है ना। चलिए इन सर्दियों में आप भी ऐसे लिट्टी बना के एंजॉय कीजिए।